एक कमेंट देख लेता हूँ, आप लोग जरा ये क्वेश्चन ट्राई करें, question number fifth, question number fifth try करें। मैं देख लेता हूँ एक बार कि बच्चे क्या बोल रहे हैं, क्या डिमांड है या क्या डाउट है बच्चों का। तो sir in area related to circle there is any deletion. देखो एक बात ध्यान रखो, एरिया रिलेटेड टू सर्किल में वैसे थर्ड एक्सरसाइज सिलेबस में नहीं लिखी थी, लेकिन सैंपल पेपर को और प्रैक्टिस पेपर को देखे तो लगता है कि आएगा, तो ये समझ लो पूरा करना है, ठीक है। एक दो क्वेश्चन स्किप करे जा सकते हैं, लेकिन मैं कहूँगा कर लेना क्योंकि है उस टाइप के क्वेश्चन, तो पूरी एक चैप्टर करना है, ठीक है, पूरा चैप्टर करना है। क्लियर? सर मेरे प्री बोर्ड में 40 मार्क्स आए मैथ्स में, क्या मैं फोड़ पाऊँगा? पूरी रात पढ़ूँगा? शॉर्ट फिल्म बिल्कुल फोड़ देंगे, बिल्कुल फोड़ेंगे यार, आज सारे चैप्टर्स कंप्लीट हो रहे हैं, अच्छे से पढ़ाई कर लो, ठीक है। देखो फिफ्थ क्वेश्चन लिखा है, Amit standing on a horizontal plane. Amit जो है वो horizontal plane पे कहीं खड़ा हुआ है। चलो पहले एक horizontal plane बना लेते हैं, और हमारे Amit भाई साहब जो हैं वो इधर हैं। Amit को हम ए से मान लेते हैं, ठीक है, Amit भैया ए से हैं। एक बर्ड है flying at a distance 200 metre from him. Amit से 200 मीटर की दूरी पे एक बर्ड यहाँ पे उड़ रहा है आराम से, तो इसको ज्वाइन कर लो बर्ड से इधर, ठीक है। और ये जो डिस्टेंस है वो है हमारी 200 मीटर। कितनी है? 200 मीटर है, 200 मीटर है। अच्छा, और एंगल ऑफ एलिवेशन कितना है? दिस इज 30 डिग्री। कितना है ये? दिस एंगल इज 30 डिग्री। ध्यान सुन लो, ध्यान सुनो क्या क्या बोला इस क्वेश्चन में कि एक Amit हैं जो एक horizontal plane पे आराम से खड़े हुए हैं। अच्छा जी, जिनकी एक बर्ड से डिस्टेंस जो है वो हंड्रेड, 200 मीटर है, ठीक है, और एंगल ऑफ एलिवेशन 30 है। और Deepak भाई साहब जो हैं standing on the roof of 50 metre high building. अब कोई बिल्डिंग होगी, मान लो यहाँ बिल्डिंग है, अब मान लेते हैं यहाँ पे हमारी एक बिल्डिंग है, ये दिस इज बिल्डिंग, ठीक है। अब ये बिल्डिंग मान, इधर Deepak बिल्डिंग के ऊपर जो है Deepak यहाँ पे है, Deepak standing on the roof of, छत पे, ये बिल्डिंग की जो छत है यहाँ पे Deepak है, डी मान लिया इसको, और ये सी मान लेते हैं। और ये बिल्डिंग की जो हाइट है वो 50 मीटर है, जो बिल्डिंग की हाइट है ना वो आपकी 50 मीटर है। कितनी है? 50 मीटर। अच्छा जी, फिर क्या लिखा है? तो angle of elevation of the same bird is 45, यानी कि अब इसको ज्वाइन यहाँ से करोगे Deepak से, तो यहाँ से बोला गया है कि भाई ये जो एंगल बनेगा वो 45 डिग्री बन रहा है। कितना बन रहा है? This angle is 45। Amit and Deepak are on opposite side, मैंने ऑलरेडी अपोजिट ले रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। Find the distance of the bird from Deepak, यानी आपको फाइंड क्या करना है? बीडी। आपका जो टारगेट है, टारगेट आपका क्या है? बीडी फाइंड आउट करना। क्वेश्चन पढ़िए ध्यान से, क्वेश्चन पढ़े ध्यान से, ठीक है। कि आपको बीडी फाइंड आउट करना है। क्या फाइंड आउट करना है?
क्या फाइंड करना है? टारगेट आपका है बीडी को फाइंड आउट करना, बीडी, ठीक है, वो बीडी नहीं है जो सोच रहे हो, जो तुम्हारे दिमाग में चल रहे हैं, ठीक है, <laughs> बीडी फाइंड आउट करना है। अच्छा जी, कैसे करें? सबसे पहले क्या करना, एक यहाँ से एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लेते हैं और कुछ यहाँ पे पॉइंट ये वाला मार्क कर लेते हैं। मान लो डी हो गया, इधर ई ले लेते हैं, इधर एफ। अच्छा जी, तो आप बताओ, अब देखो इसमें अप्रोच कैसे लगेगी, बहुत ध्यान सुनना, बहुत आराम से हो जाएगा। देखो अगर हम एक बार ट्राइंगल बी एफ ए ले लें और साइन 30 अप्लाई कर दें, क्या अप्लाई कर दें? साइन 30 डिग्री, क्योंकि साइन 30 जो होता है वो होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। मैं एक बार फिगर बना देता हूं, आपको समझ में आ जाएगा। मैं ट्राइंगल बात कर रहा हूं बी एफ ए की, किसकी बात कर रहा हूं? In triangle B F A की बात कर रहा हूं, जिसमें अगर मैं एक ट्राइंगल बना लूं इस तरीके से, तो this is B, this is F और दिस इज ए, और this angle is 30 degree and this angle is 30 degree. अगर मैं इस बी एफ ए को बना लिया मैंने, तो अगर आपके पास ये लेंथ 200 है तो क्या साइन 30 यानी परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस से ये बी एफ आ जाएगा? और अगर बी एफ आ गया, ये 50 है तो मैं कह सकता हूं ई एफ भी 50 है, समझ रहा हूं? और ये जितनी भी आएगी लेंथ उसमें से 50 अगर माइनस कर देंगे तो बीई आ जाएगा। तो इस वाले ट्राइंगल में यानी कि बीईडी में फिर हम लास्ट में क्या करेंगे, ये वाला ट्राइंगल ले लेंगे, कौन सा, बीईडी ट्राइंगल ले लेंगे, ठीक है, जिसमें अगर ये वाली लेंथ आ जाएगी तो हम बीडी वाली लेंथ भी फाइंड आउट कर सकते हैं साइन 45 डिग्री लगा के। क्या साइन 45 डिग्री लगा के कर सकते हैं। तो चलो करते हैं। सबसे पहले हम बी एफ फाइंड आउट कर रहे हैं साइन 30 यूज करके, तो साइन 30 हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस यानी कि B F upon A B. Sine 30 is one by two, तो बी एफ अपॉन 200, तो ये 100 टाइम्स आ जाएगा, तो बी एफ की वैल्यू कितनी आ जाएगी, क्या बी एफ 100 मीटर आ गया? बी एफ आ गया 100 मीटर, यानी ये पूरी लेंथ बी एफ अगर 100 मीटर है और ये 50 है, तो मुझसे कोई बीई बोले तो बीई कितना आएगा? क्या वो 100 में से माइनस करना पड़ेगा इस 50 को? क्या इस 50 को माइनस कर दें तो क्या आंसर 50 मीटर आ जाएगा? तो हमारी जो बीई की लेंथ है वो क्या 50 मीटर आ जाएगी? जो हमारा बीई है क्या वो 50 मीटर आ गया? आ गया बीई 50 मीटर। अच्छा, अब जरा इस वाले ट्रायंगल पे आ जाओ। टारगेट क्या था? बीडी निकालना, यानी ये पता करना है दिस इज 50, ये हमारा 50 है, ये हमारा 50 है, तो यहाँ पे आप साइन 45 लगा दो, तो साइन 45 क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, यानी 50 अपॉन बीडी। तो साइन 45 is 1 by root two, fifty upon B D. तो बीडी कितना आ जाएगा, तो बीडी आ जाएगा 50 रूट थ्री। कितना आ गया, यही निकालना था तुम्हें, distance of the Deepak and bird. तो ये हो गया 50 रूट टू। आप चाहो तो और फर्दर सिंप्लीफाई कर लो, 50 का मल्टीप्लाई कर लो, रूट टू की वैल्यू होती है 1.414। क्या होती है, 1.414। इसको पुट कर दीजिए या 50 रूट टू लिख दीजिए, ठीक है, आपका आंसर सेम रहेगा। चलो मल्टीप्लाई कर लें, कर लेते हैं। देखो जीरो का जीरो आएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू कैरी, फाइव टू सेवन, ठीक है, फाइव फोर जा ट्वेंटी, टू कैरी सेवन, और एक दो तीन, वन टू थ्री। तो क्या ये 70.7 मीटर आ जाएगा? चेक करें, क्या अगर हम रूट टू की वैल्यू पुट कर दें तो क्या आपका आंसर 70 पॉइंट समथिंग आ रहा है? और अदरवाइज आप 50 रूट टू लिख दें तब भी सही है आपका आंसर। अगर आप पेपर में 50 रूट टू लिखोगे तब भी आपका आंसर सही है, ठीक है। अब आप मुझसे एक बात पूछ सकते हो, ठीक है, कि सर हम पेपर में रूट टू वैल्यू रखें या नहीं रखें। देखो पेपर में अगर कोई बोलेगा, बता देगा तुम्हें कि रूट थ्री की वैल्यू इतनी है, पुट कर दो। अगर नहीं दे रखी है तो आप याद रख लो, दो ही वैल्यूज का काम पड़ता है, एक रूट टू और एक रूट थ्री। तो मेरा सजेशन ये है आप पुट कर देना, क्योंकि देखो इतना लिखो, टीचर तुम्हारा यहाँ से चेक करेगा या फिर यहाँ से, तो दोनों आंसर हो जाएँगे। तो रूट थ्री के लिए याद रख लो 1.732 और रूट टू के लिए याद रख लो 1.414। ये दो वैल्यूज याद कर लो। अगर आपका पेपर में दे रखा है वैल्यू तो बहुत बढ़िया, नहीं दे रखा तो ये लगा देना लास्ट में, ठीक है। आई बात समझ में, क्लियर? ओके, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन।